रचनात्मक अभिव्यक्ति को विक्सित करने में शिक्षक की भूमी का महत्वपूर्ण है नलोर जिले में संगम मंडल के गांधी जनसंगम गाउं में स्थित ग्रामीन बाल अनुसंधान केंद्र के उपर लिकी इन पंक्तियों के लिए एक सटी को दारन है केंद्र ने इस नारे के साथ एक अभिनव पहचान हासिल की है सपने वे नहीं है जो आपको सोते समय दिखते हैं वे कुछ ऐसे हैं जो आपको तब तक सोने नहीं देते जब तक की आप उन्हें हासिल नहीं कर लेते चात्र को यह समझने के लिए कि उसे क्या सिखाया जा रहा है शिक्षक को हर हाल में बच्चा बनना होगा उसे चात्र की तरह सोचने की जरूरत होगी वही यहां हो रहा है यह शिक्षक जीव विज्ञान और खगूलिय विज्ञान जैसे जटल विशियों को सरल तरीके से सिखाते हैं ताकी चात्र उन्हें बिना किसी तनाव के समझ सके पड़ाय चोड़ने वाले याने की ड्रोप आउट बच्चों की उचदर वाले आधिवासी और ग्रामीन चात्रों के लिए सुब्रमन्यम मास्टर पिछले 10 वर्षों से व्यज्ञानिक तरीकों से पाठेक्रम में बच्चों की रूची जगा रहे हैं यही कारण है कि आस पास के करीब 10 स्कूलों के चात्र यहां आते हैं और सीखते हैं सुब्रमन्यमास्टर ने अपने माइक्रोस्कोप के साथ ही कई मॉडल बनाये हैं अंतरिक्ष संबंधी प्रयोगों को मॉडल के माध्यम से वर चात्रों को समझाते हैं इन मॉडलों की मदद से चात्र बहुत ही आसानी से समच चाते हैं ग्रहन, अक्षांश, देशांतर यानी लोंगिट्यूट्स और लेटिट्यूट्स के व्याख्या इन सभी मॉडलों के माध्यम से आसानी से हो जाती है सुब्रमन्य मास्टर एक गरीब परिवार से होते हुए भी सफलता पूर्वक शिक्षक बन गए है सुब्रमन्य मास्टर कहते हैं कि वे छात्र को शिक्षा देने के उतेश्य से इतनी महनत कर रहे हैं कि समाद जानता है कि गरीबी कभी भी एक प्रतिबाशाले व्यक्ति को सफल बनने से नहीं रोख सकती है।